सथ्रियकाल दोस्तों आप सभी का स्वागत है PPSSquad series के इस वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे पंजाब की soil types की और मैं बता दू कि अगर आपको इस वीडियो का PDF चाहिए या इससे पहले हमने जितने भी वीडियो की है उन सब का PDF चाहिए तो आपको मिल सकता है पंजाब की ब्लॉग से या फिर उसके लिए आप एक टेलिग्राम ग्रूप जॉइन कर सकते हो जिसका नाम है PPSSquad by Sumit और इन द अगर हम देखें तो soil is loose material that lies on the top of the land it is a mixture of many different things including rocks, minerals, water and air soil also has living things and dead things in it we call the living and dead things organic matter तो definition से हमें क्या पता चला है soil की तो definition से हमें यह पता चला है कि soil जो होता है वो अर्थ की crust का सबसे top most part होती है और इसका जो material होता है इसका जो particles होते है वो loosely bound होते हैं मतलब उन में spaces present होती है और उन spaces में रहते हैं कौन living organisms या फिर dead organisms के पाथ और क्या क्या होता है soil में और हमें देखनी को बिलता है soil में minerals water और air ठीक है और यह जो organisms होते हैं living और dead organisms जो होते हैं they constitute the organic matter of the soil okay so soil की definition अब हमने देख लिए अब हम देखते है पंजाब की soils तो पंजाब जो है it is basically it is basically a part of indoor genetic drainage system तो इंडस और गंगार ना जो रिवर का जो drainage system का पाट है पंजाब और इन drainage system की rivers वह आती है वह हमालय रिजन से आती है तो पंजाब को पंजाब का जो alveal deposit है वह आता है हिमालया से ठीक है soil types के अगर हम बात करें पंजाब के तो यह सब types of soils पंजाब में present है इनको एक एक करके हम इस वीडियो में देखेंगे फिलहाल नाम देख लेते हैं जो alveal deposits होते हैं वह वह बेसिकली दो तरह की होते हैं खादर और भांगर टाइप तो खादर टाइप ओफ अफद्व अफ दीपोसिक्त वह होते हैं जहां पर डेपोसिट्स रिन होते रहते हैं तो फ्रीक्वेंट्स फ्लाइप प्लाडिंग होती रहती अजिन अरियास में ऐलुबिट धिपॉजित शच्रेट हम अधर तेपॉजित अधर प्रक्रेग Лाय खता है को पर तके अधर फटाइल छो प्रक्राइक टाइब होसे होते हैं जो बैट सॉयल है इसके pH है 7 से लेके 8.4 तक और इसके जो क्रॉप्स जो इसमें उगाए जाती है वो है पैडी, वीड, शुगरकेन और वेजिटेबल और पंजाब के जो एरिया अगर हम देखें कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में प्रेजिन है तो वो है पंजाब की जो सतल तक का एरिया और यह थी बैट सॉयल एक्सटम देखें है लोमी सॉयल होती है तो यहां पर सबसे ज्यादा क्रॉप हील्ड होती है और इसका अगर हम टेक्च्चर की बात करें तो जो टेक्चर होता है वो फाइन ग्रेंड होता है यानि की काफी चोटे-चोटे सॉयल पारिक और जैसे कि अपने बात के सबसे फॉर्टाइल यह जो एरिया होता है तो यहां पर जो क्रॉप होती है वो होती है वीट और पैडी क्रॉप्स ओके एरिया जो पंजाब का है जो की लोमी सॉयल के अडर आता है वो है टोटल एरिया का 25% और अगर अगर स्पेसिफिकली डिस् जलन्दर डिस्ट्रिक्ट नकवदर तहसिल में फगवाणः में घपूर्थला डिस्ट्रिक्ट में मालवर रिजिन में पत्याला डिस्ट्रिक्ट में नाबा संग्रूर रिजरे का सदरन पाथ मुक्त्र या बठिंडा में भी यह मिलती है लोमी सॉयल्स टोटल एरिया का 25% constitute करती है तो यह ती लोमी सोयल्स नेक्स्ट हम देखते हैं जो कि यह सेंडी सोयल्स तो सेंडी सोयल्स जो है नाम से पता चले है काफी रेतीला इलाका होगा गरम इलाका होगा तो यहांका क्लाइनी कंडिशन्स जो होती है जो होगा होता हम फाल के सेंडी सोयल्स नहीं होता है है because of deficiency of organic matter ठीक है organic matter के साथ साथ यहां पर जो है minerals भी नहीं मिलते हैं कौन से minerals जो most important minerals होते है crops के लिए plants के लिए जैसे की nitrogen phosphorus potassium यह mineral भी यहां पर जो है इनका content भी काफी कम होता है okay pH value के अगर हम बात करें तो इसकी pH value है वो है 7.8 से लेकि 8.5 तक की और यहां पर जो crops होती है cotton, citrus, oil seeds, wheat और fodder crops ठीक है तो पैड़ी यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगी rice नहीं होती है क्योंकि यह semi-arid region में होती है okay और area जहां पर यह present होती है पंजाब का वो अधिया वो है बठिंडा मांसा फिरोजपूर मुकसर डिस्ट्रिक के पाथ और संगरूट डिस्ट्रिक में और जो पत्याला डिस्ट्रिक का south central part है वहां पर जो है sandy soils मिलती है ठीक है तो यह सब एरिया पंजाब का आता है under the sandy soils next type of soil देखते हैं so next is desert soil तो sandy soil थी semi-arid area में थी desert soil तो पुरा ही arid area में होता है उसकी climatic condition at least warm to hot थी इसकी hot climatic conditions होती है और जो rainfall होती है वो होती है 30 cm तक की ही तो sandy soils की rainfall जो था 30 to 50 cm तक का यहां होता है up to 30 cm only कलर की अगर हम बात करें तो desert soil का color होता है yellow to light brown और यहां पर भी organic matter यानि की humus organic matter यहां पर नहीं होता है deficient होती है यह soils organic matter में और साथी साथ minerals वही minerals वही important minerals nitrogen, phosphorus और potassium यह भी नहीं होते हैं desert soils में pH value के अगर हम बात करें तो इसकी pH value होती है 7.5 से लेके 8.5 तक की और desert soil में जो crops होती है वह होती है cotton, moth, citrus, wheat, bajra तो राजस्तान साइट की crops होती है वह होती है desert soil में और पंजाब का बट कौन सा area जो आता है desert soil के अंदर आता है वह है अबोर तेसील फाजिलका डिस्ट्रिक की और जीरा तेसील फिरोजबूर डिस्ट्रिक की मुक्तसर बढ़िंडा मांसर डिस्ट्रिक के पाट और संग्रूर और लुध्याना के भी कुछ डिस्ट्रिक में तो डिसट्रिक में नंच या जाती है वह होती है वह होती है साउथ वैस्टन पंजाब में नेक्स हम देखते हैं कंड़ी soil तो नाम से पता चौड़ रहा होगा जिनों पंजाब की फिज्योग्राफिवल वीडियो कंडी soils कंडी एरिया में होती है तो कंडी एरिया अगर आपको नहीं पता है तो सबसे पहले आप जाके वो वीडियो जरूर देखिए पंजाब की फिजियोग्राफी की जो आपको इसी सीरीज में मिल जाएंगी तो कंडी एरिया बेसिकली होता है शिवालिक जो हिल्स है उनका फिट सब्सक्राइब की जाएंगे तो साइज ऑफ जो बढ़ जाएगा यानि बढ़े मिल के हंनती हमें तो मैपल जियसे की साइट की जाते हैं कंडी एरियांगे क्रॉप्सम्राइब करें जादा प्रोड्थिज Almost थे कि बाद्धिज एरिया ंधियां तो रह्य बाद ऍन कड़ कर नहीं पाती है तो यहां पर जो फार्मिंग होती है वो ड्राइ टाइप फार्मिंग हो सकती है यानि कि वाटर रिजिस्टेंट क्रॉप यहां पर उगाई जा सकती है तो पंजाब के कौन से एरिया को कंडी रिजन बोलते हैं तो वह एरिया है पठानकोट डिस्ट्रिक्ट पठानकोट अब एक डिस्टिक हो गया है गुर्दाशपूर डिस्टिक पहुश्यारपूर के कुछ पार्ट नवाश्यर और रोपर डिस्टिक तो यह सब एरियास में जो है गंडी सॉयल्स पाई जाती है नेक्स्स हम देख लेते हैं नेक्स है फॉरस्ट स्यविन सो इसके भी नाम से पता मने चल रहाएगा फॉरेस्ट स्यव फॉर्ष्ट् पंजाब मेरें ट्शीडाब यू ला सेने सट के बात किलें तो स्टोप ड्रेवली संड इसमें क्रॉप्स दर्शल्य जासरूं 2 सॉइल कौन से एरिया में पाई चाते है पंजाब का है फिरे खेंठी ते अ करोंध कैंगे बात करें देड़ चान डा संसा वे मोशंते हैं थी बट वहाँ पर जो rainfall content था वो 32-50 cm का था यहां है 50-70 cm तक की rainfall और temperature अगर हम देखें तो temperature है 24-25 degree का average temperature और 0-0 जो soil type होती है इसका जो color होता है वो होता है gray, gray क्यों होता है क्योंकि यहां पर organic matter जो है नहीं होता है और यहां पर जो crops उगाए जाती है तो सबसे जादा yield यहां पर होती है वो wheat की होती है अगर अच्छे से उसको पानी मिले इरिगेशन अच्छे से हो तो wheat की is deal जो है हमें 0-0 से मिल जाती है और अब तो इसमे बैडी क्रॉप्स भी इंटर्ड्यूस कर दी गई है यानि कि राइस वगेरा जो है वो भी इंटर्ड्यूस कर दिया गया है 0-0 में क्वाइब करे पंजाब के कौन से एरिया में Cirozems प्रेशन है तो रहं तरहं पटी तहसील मुकेरियां और तांड़ा तहसील हुशारफू ॡिस्ट्रिक की नकोधर और फिलोर जलंदर डिस्ट्रिक के फतिगड़ राजपुरा और पट्याला डिस्ट्रिक तो इन सब एरिय होता है मतलब काफी हाइ content of salt होता है about 0.2% ठीक है तो 0.2% से भी जादा है या पर salt content होता है और salt में भी अगर हम बात करें तो पूरे salt का 15% of the salt होता है वह होता है sodium salt okay तो हम बोड़ रहे हैं कि salty soils होती है तो इसके pH value भी काफी high होगी जो कि होती है 8.5 से भी जादा तो pH value के अगर हम बात करें तो 7 की pH value वो neutral होती है 7 से कम की pH value acidic होती है और 7 से जादा की pH value alkaline pH होता है तो sodic soil की pH value है 8.5 से भी जादा और कौन से एरिया में यह पाई जाती है तो वो एरिया है फाजिल का बटिंडा मुक्तसर फिरोजबूर और फ्रीद को डिस्टिक्स पंजाब की तो यह सब एरिया में sodic soils मिलती है ओके सो यह थी last type of soil of पंजाब और अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को फॉर मोर सच वीडियो और थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग बाई